Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे वर्कशीट थर्ड के क्वेश्चंस को, और इस वर्कशीट में ना हम लोग यूज करेंगे angle side angle congruence condition. ये देखिए है ना, या angle side angle congruence condition, इसका हम लोग यूज करेंगे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। और इसके पहले के जो वर्कशीट टू है और वन है इसको हम लोग सॉल्व कर लिए हैं। उस वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप तो फिर आप स्क्रीन में राइट साइड कॉर्नर पे आई बटन देख रहे होंगे, आई बटन को भी आप क्लिक कीजिए, वहाँ से भी आप वीडियो लिंक पे जा सकते हैं। ओके, तो चलिए हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। कह रहा है इन फिगर 9.28, ये अपना फिगर दिया हुआ है, देखिए ध्यान से, और इसमें एंगल P और एंगल Y इक्वल है कितना है 40 डिग्री। ये एंगल P है और ये एंगल Y है कितना 40 डिग्री है, और ये एंगल Q और Z इक्वल है। ये जो एंगल Q आप देख रहे हैं और ये Z देख रहे हैं वो इक्वल है कितना 60 डिग्री से। फिर कहता है find the third pair of corresponding parts which make triangle P Q R. ये triangle P Q R congruent triangle Y Z X, ये triangle Y Z X congruent होगा okay by S A S congruence condition. तो यहाँ पे एस ए एस का मीनिंग क्या हो रहा है, side angle side, angle side angle. Okay, तो एंगल देखिए अपना टू एंगल्स तो इक्वल हो चुका है, और इसके बीच में है ना, ये जो दोनों एंगल है इसके बीच में कौन सा साइड आ रहा है, यहाँ पे पी क्यू और यहाँ पे क्या आ रहा है, ये देखिए वाई जेड, ये दोनों ही इक्वल है। तो हमको क्या लिखना पड़ेगा, P Q equal Y Z. Okay, ये अपना क्या हो जाएगा थर्ड पेयर। तो हम लोग थर्ड पेयर यहाँ पे क्या नोट कर लेंगे, P Q equal to Y Z. Okay, P Q ये हो गया P Q equal to Y Z, और कितना से, तो 4.6 सेंटीमीटर से। ये अपना आंसर कंप्लीट हो गया। ओके, तो हम लोग यहाँ पे एक लाइन बढ़ा सकते हैं, which makes triangle P Q R congruent triangle Y Z X by S angle side angle condition. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देख लें। अब क्वेश्चन नंबर टू हमारे पास है, कहता है which pairs of triangles are congruent by side angle side congruence condition in figure 9.29। If congruent write the congruence of the two triangles in symbolic form. Okay, तो बस केवल सिंबॉलिक फॉर्म में हमको रिप्रेजेंट कर देना है। तो आइए ए ए बी सी में आप चेक करिए, ए कितना है 40 और जेड कितना है 40। ओके, यहाँ पे एंगल सी कितना है 60, एंगल वाई कितना है 60, और इसके बीच में जो साइड आ रहा है ए सी और यहाँ पे जो अपना आ रहा है जेड वाई, ये क्या है ना इक्वल है। तो इस तरह से ये हमारा हो जाता है, है ना, कॉन्ग्रुएंस एंगल साइड एंगल से। तो हम लोग यहाँ पे नोट कर लेते हैं, थर्ड नंबर का फर्स्ट हम लोग नोट करते हैं। तो हम लोग यहाँ लिखेंगे triangle ए बी सी, अगर हम लोग लिखते हैं ए बी सी तो यहाँ देखिए ए बी और सी लिखते हैं तो हमको इसमें क्या लेना पड़ेगा, हम लोग ने ए बी सी लिया हुआ है तो हमको लेना पड़ेगा जेड एक्स वाई लेना पड़ेगा। ओके, क्या लेना पड़ेगा, जेड एक्स वाई लेना पड़ेगा। हम इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, आ, अगर हम ऐसा ना लिखें, अगर हम इस तरह से लिखें ए सी बी अगर लिखें, अगर हम लिखते हैं ट्रायंगल ए सी बी, देखिए ए सी बी, ओके, तो हम कहाँ से चलेंगे, हम चलेंगे जेड वाई और एक्स चलेंगे, ठीक है, जेड वाई और एक्स चलेंगे, क्लियर, ये जेड वाई और एक्स चलेंगे। ओके, तो अभी हमको कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट को मैच करना है, ये ध्यान रखना है कि जैसे ए बी सी लिए तो ए कितना है 40 डिग्री, तो इस ट्रायंगल में मेरा 40 डिग्री कौन सा है, जेड है, तो हम ए के रिस्पेक्ट में क्या लिए हैं, जेड लिए हैं। ओके, और यहाँ पर ए के बाद हमने बी लिया तो बी मेरा यहाँ पर है, तो जेड के रिस्पेक्ट इस ट्रायंगल में जेड के बाद क्या लेना पड़ेगा, एक्स, तो हमने एक्स लिया है। और लास्ट में हमने क्या लिया है, सी, सी कितना है 60 डिग्री, तो इस ट्रायंगल में लास्ट में 60 कितना आएगा, वाई, तो हमने लास्ट में क्या लिया, वाई। तो हम इस तरह से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, इस तरह से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ओके, तो चलिए ये बहुत ही ईजिली हो गया है ना, कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट को हमको मैच करना है। आइए सेकंड ये देख लें हम लोग, हमारे पास है A B A B O और इधर है हमारे पास सी डी ओ। तो देखें ए बी ओ में ये हमारे पास कितना है, 80 है, और इसमें से डी हमारे पास कितना है, 80 है, और ये जो एंगल है ये वर्टिकली ऑपोजिट एंगल से इक्वल हो जाएगा, है ना, angle A O B, A angle, C O D this angle, okay, ये वर्टिकली ऑपोजिट से इक्वल हो जाएगा। तो इसका मतलब हो गया कि टू एंगल्स इक्वल हो गए और उसके बीच में जो साइड आ रहा है वो 4 सेंटीमीटर है, वो भी अपना इक्वल है। इसका मतलब ये दोनों ही ट्रायंगल हमारा क्या हो गया, कॉन्ग्रेंट हो गया, किससे, तो एस साइड एंगल साइड से। तो लोग यहाँ पे क्या लेंगे, ए ओ बी लेते हैं, मान लीजिए ट्रायंगल ए ए ओ बी लिए ऐसा, ठीक है, ए बी ओ भी ले सकते हैं, ए बी ओ भी ले सकते हैं, ए बी ओ लिए तो उस कंडीशन में हम इधर से क्या लेंगे, सी डी ओ लेंगे, क्या लेंगे, सी डी ओ लेंगे। या अगर हम इधर से लें ए ओ बी लें, अगर हम लेते हैं A O B, A O B लेते हैं तो इस कंडीशन में हम इस ट्रायंगल को कैसे लिखेंगे, इस ट्रायंगल को लिखेंगे सी ओ डी लिखेंगे, क्या लिखेंगे, ट्रायंगल सी ओ डी लिखेंगे। ओके, तो हम इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, बस कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट को हमको मैच करके लिखना है, ठीक है, समझ में आ गया हम लोगों को। नेक्स्ट हमारे पास है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्ड, और इसको हम देख लें तो हमारे पास ये जो ट्रायंगल है ए बी सी, ठीक है, ए बी सी लिए हम लोग, और अगर हम ए बी सी लेते हैं और इधर से हम लेते हैं डी सी बी, ठीक है, ये ध्यान दीजिए। तो ए बी सी में तो सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पे बी कितना हो रहा है, जो ये बी आ रहा है आपका forty plus twenty that is sixty हो रहा है। तो इधर से आपका जो सी आ रहा है सी डी सी बी में, ये देखिए सी जो आ रहा है ये आपका forty plus twenty that is sixty आ रहा है। तो बी के साथ आपका सी यहाँ पे मैच कर रहा है, ये पूरा एंगल, ओके, और ये पूरा एंगल है ना। अब दूसरा हमने ए बी सी लिया तो सी का वैल्यू कितना है आप देखिए, ये हो गया ट्वेंटी है ना, इस ट्रायंगल के लिए ए बी सी के लिए सी कितना हो रहा है फोर्टी हो रहा है, ओके। और इधर डी सी बी के लिए कितना हो रहा है, ये, ये हो रहा है फोर्टी। तो डी सी बी में हमारा बी होगा और इधर से ए बी सी में हमारा एंगल सी होगा, ओके। और ये हमारे पास इतना है। एक्चुअली ये दोनों ट्रायंगल को एक साथ बना दिया ना, हम इसको अगर सेपरेट करके बना लें तो हम लोग को अच्छे से समझ में आ जाएगा। आइए इसको हम सेपरेट कर लेते हैं। तो ये जो दोनों ट्रायंगल है इसको हम अलग बनाते हैं यहाँ पर, ओके। तो देखिए हम कुछ इस तरह से इसको ड्रॉ कर सकते हैं। ये अपना एक ट्रायंगल हो गया और इसका हम नाम दे सकते हैं ए बी सी, है ना। हम इसको अलग-अलग करके, आ, ड्रॉ कर रहे हैं। और इधर से जो मेरा ट्रायंगल है वो कुछ इस तरह से है, ये देखिए इस तरह से, ओके। तो हमारे पास ये कितना है, डी बी सी है, ये है डी बी और ये सी हो गया, ओके। तो अब ज़रा ध्यान दीजिएगा कि वैल्यू कितना है। यहाँ पर बी की बात करेंगे तो ये टोटल हमारा आ रहा है, ये टोटल, तो ये टोटल होगा twenty plus forty that is sixty, okay. इधर से देखिए डी सी बी में, डी सी बी में ये जो टोटल वैल्यू आएगा ये twenty plus forty that is sixty आ जाएगा, क्लियर। और इधर से हमारा ये जो ट्रायंगल है ए बी सी में ये एंगल, दिस एंगल कितना होगा, फोर्टी होगा। और इधर से डी सी बी में ये जो ट्रायंगल है ये एंगल कितना होगा, फोर्टी होगा। तो आप देखिए ये दोनों ही ट्रायंगल में हमारा टू साइड्स, टू एंगल्स तो इक्वल हो गए, ओके। अब ये जो साइड बी सी है, ये जो बी सी है ये दोनों ही ट्रायंगल में, तो ये भी इक्वल हो जाएगा क्योंकि ये कॉमन साइड हो गया तो ये इक्वल हो जाएगा। इसका मतलब side angle side, sorry angle side angle है ना, एंगल साइड एंगल से ये हमारा क्या हो जाएगा, ये दोनों ही ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। तो हम यहाँ पे लिखेंगे, अगर ए बी सी लिखते हैं अगर हम लिखते हैं सिंबॉलिक फॉर्म में तो ट्रायंगल ए बी सी अगर हम लिखते हैं, ट्रायंगल ए बी सी लिखते हैं तो इसके रिस्पेक्ट में हम क्या लेंगे, ए बी सी लिए तो लेंगे डी सी बी लेंगे। क्या लेंगे, ट्रायंगल डी सी बी लेंगे। या अगर कोई ऐसा लिखता है ए सी बी लिखता है, है ना, हम इसको और करके हम लिख सकते हैं ट्रायंगल ए सी बी लिख सकते हैं। अगर हम ए सी बी लिखते हैं तो उस कंडीशन में हम यहाँ क्या लिखेंगे, डी बी सी लिखेंगे। क्या लिखेंगे, डी बी सी लिखेंगे। ओके, और अगर आप चाहते हैं तो इसको तीसरे ढंग से भी आप लिख सकते हैं, बी ए सी, है ना, आप वो अलग-अलग ढंग हो सकता है, आप अपना देख लीजिएगा। बी ए सी के साथ लिखेंगे तो आप यहाँ पे लिखेंगे डी बी ए सी लिख रहे हैं तो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा डी, सी डी बी लिखना पड़ेगा। ओके, ये अपना कंप्लीट हो जाएगा। तो हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 4। ओके, ये दो, दोनों ट्रायंगल जो दिया हुआ है, क्या ये कॉन्ग्रेंट है, है ना, और तो ये जो हमारा ट्रायंगल है ना, इसमें हम लोग ध्यान से देखेंगे कि एंगल बी ए सी ये तो 40 है और ये, अ, ई ए डी के इक्वल है। ओके, दोनों ट्रायंगल में यहाँ पे एंगल सी जो है 60 है और ये डी है 60 है, दोनों इक्वल है। लेकिन इसके बीच में जो साइड का ये लेंथ है, ये ए सी, ये ए डी के इक्वल है कि नहीं, ये नहीं दिया हुआ है। ओके, जबकि हमको ये चाहिए कि जो टू एंगल्स है ना, उसके बीच में जो साइड है उसका लेंथ हमको चाहिए। तो अगर हम इतना से काम चलाएंगे, इतना को हम देखें तो ये तो नहीं हो रहा है, लेकिन हम क्या कर सकते हैं, चूँकि टू एंगल्स दिया हुआ है तो हम यहाँ पे थर्ड एंगल को फाइंड आउट कर सकते हैं by angle sum property. Angle, angle sum property, ये हम लोग जानते हैं क्या होता है। एंगल सम प्रॉपर्टी होता है कि ट्रायंगल के जो तीनों स-, एंगल हैं उसका सम कितना होता है, 180। तो इस एंगल को हम निकाल सकते हैं, ये कितना होगा बताइए, 40 प्लस 60 कीजिए, कितना हो गया 100, 180 में 100 माइनस कीजिए तो ये आपको मिल जाएगा 80 डिग्री। क्लियर। अब इधर से देखिए इस तरह से यहाँ भी आप क्या पाएंगे, यहाँ भी आप पाएंगे 80 डिग्री। ओके, तीनों एंगल्स को जोड़ेंगे, ऐड करेंगे तो कितना आएगा, 180 आ जाएगा। अब चेक कीजिए, अब हम चेक करते हैं तो बी किसके इक्वल हो गया, ई का, और सी किसके इक्वल हो गया, डी का, और इसके बीच में जो ये साइड है वो भी इक्वल है, कितना, 4 सेंटीमीटर से। तो इसका मतलब हुआ कि यहाँ पे angle side angle condition follow हो रहा है। ओके, तो हम लोग क्या लिखेंगे, यस, हम लोग लिखेंगे यस। ओके, यस। ओके, हम लोग यस लिख दिए। अब यहाँ पे हम लोग कौन सा लेंगे, तो देखिए ट्रायंगल अगर हम लिखते हैं, ट्रायंगल ए बी सी लिखते हैं, ट्रायंगल ए बी सी लिखते हैं, तो अभी हम इस ट्रायंगल को कैसे लिखेंगे, ए बी सी लिखें तो हम लोग लिखेंगे ए ई डी लिखेंगे, ए ई डी नोट करना है। ओके, कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट को हमको मैच कराना है। अगर हम लिखते हैं ए सी बी, अगर हम ऐसा लिखते हैं ट्रायंगल ए सी बी लिखते हैं, तो उस कंडीशन में हम इसको क्या लिखेंगे, ए डी ई लिखेंगे। ट्रायंगल क्या लिखेंगे, ए डी ई लिखेंगे। मतलब हमारा मोटो क्या है, हमारा मोटो ये है कि हम कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट को एक साथ यानी मैच करते हुए लिखेंगे। क्लियर, समझ में आ गया। तो ये दोनों ही ट्रायंगल क्या है ना, कॉन्ग्रेंट है किसके, साइड एंगल साइड एंगल के प्रॉपर्टी से। ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास फिफ्थ नंबर है, उसको हम लोग चेक करते हैं। आइए, तो हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं फिफ्थ नंबर पे ए बी सी एक ट्रायंगल दिया हुआ है और वाई, वाई जेड एक्स या फिर जेड एक्स जेड वाई कुछ भी आप कहिए। तो इसमें से टू एंगल्स हम चेक करते हैं कि क्या ये वाकई में कॉन्ग्रेंट है कि नहीं। तो देखिए कॉन्ग्रेंट है कि नहीं। ओके, तो देखिए हमारे पास ये अगर बी की बात की जाए तो हमारा जेड के इक्वल हो जाएगा, चूँकि यहाँ सिंबल दिया हुआ है इसका मतलब होता है 90 डिग्री, आप इसको जानते हैं। ओके, ये 90 डिग्री के इक्वल हो रहा है। लेकिन अभी बात करते हैं ये सी है 60 और यहाँ वाई है 30, तो एंगल सम प्रॉपर्टी से तो ये अपना आ जाएगा 60, एंगल सम प्रॉपर्टी से ये मेरा 60 आ जाएगा और ये मेरा 30 आ जाएगा। तो अभी हम देखेंगे तो हमारा एंगल्स तो इक्वल हो गया, कोरस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल हो गया, लेकिन हमको यहाँ पे angle side angle condition follow कराना है। तो एंगल्स तो इक्वल हो गए, लेकिन जो साइड है इसमें से किसी भी साइड का लेंथ नहीं दिया हुआ है, तो क्या ये आ, इस कंडीशन को फॉलो कर रहा है? नो, इस कंडीशन को फॉलो नहीं कर रहा है। क्यों? क्योंकि इसमें लेंथ ऑफ साइड दिया ही नहीं। किसी भी एक साइड का अगर लेंथ दिया हुआ होता तो ये अपना फॉलो कर लेता। क्लियर? चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड में कहता है इन फिगर 9.30, ये फिगर दिया हुआ है, क्यू एक्स, ये जो क्यू एक्स है, क्यू एक्स जो है बाइसेक्ट कर रहा है किसको, एंगल पी क्यू आर को, एंगल पी क्यू आर को बाइसेक्ट कर रहा है। ठीक है, two parts, two equal parts में डिवाइड कर रहे हैं। As well as angle P S R, P S R इसको भी टू पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है। कहता है state the three facts needed to ensure that triangle Q R S, triangle Q R S ये ट्रायंगल है ना, कॉन्ग्रेंट है triangle Q P S, Q P, Q P S का। ओके, तो आइए हम इसको कर लेते हैं। थ्री फैक्ट्स हमको देने हैं ना, तो थ्री फैक्ट्स हम बहुत ही इजीली दे सकते हैं। हम लोग को थर्ड नंबर पे यहाँ पे नोट करना है, तो हम लोग देख लें क्या क्या लिखेंगे। तो पहला तो ये देखिए एंगल क्यू जो डिवाइड हो रहा है, बाइसेक्ट हो रहा है ना, तो ये एंगल हो जाएगा एस क्यू आर, ये ट्रायंगल का इक्वल होगा एस क्यू पी का। तो हम लोग लिखते हैं S Q R equal to angle S Q P. Okay, और यहाँ पे हम दूसरा देख लें तो ये भी बाइसेक्ट हो रहा है, तो एंगल क्यू एस आर इस ट्रायंगल का इक्वल होगा क्यू एस पी उधर वाले ट्रायंगल का, तो angle Q S R equal हो जाएगा angle Q S P. Okay, हम यहाँ पे रीजन दे देंगे, क्या रीजन देंगे, since since Q X, since angle, ये जो क्यू एक्स है, ये जो क्यू एक्स है वो बाइसेक्ट करता है एंगल क्यू और एस दोनों को। ओके, इसलिए ये हमारे जो एंगल हुए ये दोनों एंगल ये इक्वल हो गए। और साथ ही हम देख रहे हैं आल्सो, हम यहाँ पे लिखेंगे आल्सो ये जो क्यू एस है, ये जो क्यू एस है वो दोनों ही ट्रायंगल के लिए आ रहा है। क्यू एस क्या हो गया ना, कॉमन हो गया, common to both the triangles. Okay, तो हमारे पास थ्री फैक्ट्स आ गए है ना, थ्री फैक्ट्स आ गए। So by angle side angle congruence condition, तो हम लोग यहाँ लिख दिए so by angle side angle congruence condition triangle Q R S congruent है ट्रायंगल क्यू पी एस का। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। फिगर ये अपना दिया हुआ है, आ, ये अपना रीजन भी हम लोगों ने दे दिया है इसका। आ, ये है क्वेश्चन नंबर फोर, कहता है in figure nine point three one, okay nine point three one P S, P S किसको बाइसेक्ट कर रहा है ये हम लोग देख लें। ये पी एस बाइसेक्ट करता है पी, है ना, ये जो पी है एंगल उसको टू पार्ट में डिवाइड कर रहा है, और पी एस परपेंडिकुलर है क्यू आर का। ये जो पी एस है ये क्यू आर पे परपेंडिकुलर भी यानी 90 डिग्री के साथ एंगल बना रहा है। ओके, अब कहता है find three pairs of matching part to check whether P S Q, ये जो ट्रायंगल है P S Q, P S Q, ये triangle P S R, P S R ये कॉन्ग्रेंट है। इसके लिए थ्री पेयर हम लोग को चेक करना है कि मिल पा रहा है कि नहीं मिल पा रहा है। तो देखिए मिल जाएगा, क्योंकि ये जो एंगल पी है ये टू पार्ट में डिवाइड हो रहा है, मतलब this angle equal to this angle, clear. तो ये दोनों एंगल इक्वल हो गए, और ये देखिए 90 डिग्री से इक्वल हो रहा है, और ये पी एस जो है ना वो कॉमन है दोनों ही में, तो एंगल साइड एंगल हमको मिल चुका है, तो ये हमारा क्या हो गया, कॉन्ग्रेंट हो गया। Okay, is P S Q congruent triangle P S R, yes, तो ये कॉन्ग्रेंट हो गया। Is true to say that Q S equal to S R, Q S equal to S R, yes. Q S और ये एस आर इक्वल है, क्यों? क्योंकि दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रेंट हो गए। जब कॉन्ग्रेंट हो गए तो इसका सारा पार्ट, कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट जो कोरस्पॉन्डिंग पार्ट है ना वो इक्वल हो जाएगा। ओके, क्यू एस और ये एस आर अपना इक्वल हो जाएगा। तो आइए हम इसको, अ, नोट करते हैं। तो अभी ना अपना फिगर बना हुआ है तो आपको फिगर बनाने की आवश्यकता नहीं है। ओके, हम लोग डायरेक्ट आंसर लिखेंगे। तो आइए हम लोग फर्स्ट का आंसर कर लेते हैं। कहता है find the three pairs of matching parts. तो हम लोग नोट करते हैं यहाँ पे। तो हम लोग क्या क्या नोट करेंगे, क्यू पी एस, ये जो क्यू पी एस है इधर का एंगल, ओके, ये इक्वल होगा आर पी एस का ये एंगल है ना। क्यों? चूँकि पी एस जो है वो बाइसेक्ट करता है एंगल पी को। ये जो एंगल पी है इसको टू पार्ट में बाइसेक्ट कर रहा है कौन, पी एस। और साथ ही हम लिखेंगे P S Q, P S Q this angle equal to P S R, P S R this angle 90 degree से। क्यों? क्योंकि पी एस जो है वो परपेंडिकुलर है किस पे, क्यू आर पे, तो ये एंगल 90 बन जाएगा। ओके, अब आते हैं हमारे पास आ, ये जो है पी एस और ये पी एस दोनों में ही आएगा चूँकि ये कॉमन है, तो थ्री फैक्ट्स तो हो गए है ना। अब सेकेंड क्वेश्चन हमारे पास है कि ये is P S Q congruent है ट्रायंगल पी एस आर, तो यस हम लिखेंगे yes. Triangle P S Q, जो ट्रायंगल पी एस क्यू है ये पी एस आर का कॉन्ग्रेंट है। कौन सा कंडीशन फॉलो किया है, तो आ, angle side angle condition. Okay, और अभी हमने यहाँ पे तीनों फैक्ट्स को नोट कर लिया है। फिर हमारे पास है is it true to say that Q S equal to S R Y, तो यस हम लिखेंगे यस इट इज़ ट्रू है ना। क्यों? चूँकि ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रेंट है। तो हम लिखेंगे yes Q S is equal to S R since triangle P S Q is congruent to triangle P S R. Okay, तो इस तरह से अपना यह स्टेटमेंट कंप्लीट हो गया और क्वेश्चन फोर भी अपना पूरा हो गया। अब क्वेश्चन नंबर फाइव जो कि लास्ट है इसको हम लोग कर लेते हैं। तो आइए हम लोग चेक करते हैं। कहता है इज ए ओ सी, जो एंगल है A O C this angle equal है B O D, B O D equal है यस वाई, तो हम लिखेंगे वर्टिकली ऑपोजिट एंगल। इसके बाद angle, triangle A O C, triangle A O C congruent है ट्रायंगल बी ओ डी का, यस। कैसे कॉन्ग्रेंट है तो आप देख लीजिए यहाँ पे दे दिया है स्टार मार्क है ना। ये कह रहा है कि बी और ए जो है वो हमारा इक्वल है एंगल। ओके, तो ये जो मार्क दिया हुआ है आप देखिए बीच में एक आपको डैश लगा हुआ है ना, ये है ना, ये बता रहा है कि ये जो ए ओ है और ये बी ओ है ये इक्वल लेंथ का है, तो अपना साइड इक्वल हो गया और इसके साथ जो एंगल बन रहा है, जो साइड है इसके साथ जो एंगल बन रहा है ये भी अपना इक्वल है। ओके, इस वजह से आ, ये कंडीशन हो गया, आ, एंगल साइड एंगल कंडीशन से ये कॉन्ग्रुएंट है। फिर हमारे पास एंगल है ए सी ओ, ए सी ओ ये एंगल और B D O, B D O this angle क्या इक्वल है? यस। जब दो ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट हो जाते हैं तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट इक्वल होते हैं। ओके, तो ये अपना करेक्ट हो जाएगा। तो आइए इसको हम लोग नोट कर लेते हैं। तो फर्स्ट हम लोग लिखेंगे यस, ये ट्रायंगल ये एंगल है ए ओ सी और बी ओ डी इक्वल है, उसके पीछे रीजन देंगे हम लोग वर्टिकली ऑपोजिट एंगल, ये वर्टिकली ऑपोजिट एंगल से क्या है ना इक्वल है। ओके, और सेकंड हमारे पास है, इसको भी हम नोट कर लेते हैं। आइए, तो ये कह रहा है कि triangle A O C, congruent है कि नहीं है, तो हम लोग लिखेंगे यस। यहाँ पे अब बात रहे कि इसमें से फैक्ट्स देने हैं कि नहीं, तो फैक्ट्स यहाँ पे देने के लिए नहीं बोला गया, लेकिन हम लोग दे सकते हैं फैक्ट को। तो यहाँ पे फैक्ट्स तो नहीं देने बोला है, तो हम लोग मैं दे देता हूँ, चलिए आपके लिए है ना मैं दे देता हूँ। कौन कौन सा फैक्ट होगा यहाँ पे चेक करते हैं। तो सबसे पहले अपना हो जाएगा angle A O C, angle A O C equal हो जाएगा एंगल बी ओ डी का, एंगल बी ओ डी का। ओके, ये इक्वल हो गया और अभी हमने देख लिया। और दूसरा फैक्ट हमारे पास क्या होगा, तो एंगल ए, जो एंगल ए यहाँ पर है ये एंगल बी के इक्वल है, एंगल बी के इक्वल है, ये तो गिवन है, ये अपना क्या है ना गिवन है। और यहाँ पर जो ए ओ है, ए ओ का जो लेंथ है वो बी ओ के इक्वल है, ये भी अपना गिवन है। ओके, तो इस वजह से ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा, आ, जो बन रहा है angle side angle congruence condition ये पूरा हो रहा है। तो फैक्ट नहीं देने बोला गया, आपको फैक्ट देने की आवश्यकता नहीं है, केवल आप एस लिखते हैं, है ना, मैंने आपको बता दिया है ताकि आपको समझ में आ जाए। ओके, और यहाँ पे थर्ड हमारे पास है is angle C A C O, angle A C O equal है यस, तो हम लोग लिखेंगे यस, है ना। अब यहाँ पे रीजन देना है, बोलता है वाई, तो हम सिंपल सा लिखेंगे, आ, ट्रायंगल सिंस, ओके, हम यहाँ पे लिख देंगे सिंस ट्रायंगल, आ, जो ट्रायंगल है हमारा triangle, आ, A O C, triangle जो बन रहा है मेरा ए ओ सी, ए कॉन्ग्रुएंट है ट्रायंगल कौन सा, बी ओ डी का। Okay, triangle B O D के कॉन्ग्रुएंट है, तो इस वजह से हमारा ये जो है एंगल भी इक्वल होगा। ठीक है, हम लोग समझ गए। और यहाँ पे अपना, अ, वर्कशीट 3 कंप्लीट हो जाता है। So I hope this video lesson is helpful for you. So like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon for upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.